स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर all India Anganwadi news channel की सच्ची खबरों में। यहाँ पे आप लोगों के सामने आज वो मैं सच्चाई रखने जा रहा हूँ जिसको लेकर के बहन ने आवाज़ उठाई है। यहाँ पे जो बासठ वर्ष की बहनें हो चुकी हैं जिनको रिटायर किया जा रहा है और भर्तियाँ भी आने वाली हैं, भर्तियाँ आ जाती अभी तक, लेकिन कारण क्या रहा, बासठ वर्ष की जो बहनें हो चुकी हैं उनको रिटायर भी करना है, जो नियम कायदे कानून से सही है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा, और गलत क्यों लोग इस, इस पर कह रहे हैं, उनका ये कहना है कि बहनों का जो बासठ वर्ष की हो गई उन्होंने योजना में अपना कार्य बहुत अच्छे से किया और बहुत कुछ योजना में दिया अपना कार्य वगैरह, लेकिन उनके लिए अब जो आगे का उनका जो जीवन यापन होगा ना, अभी तक उनके पास इतना सरकार ने पैसा दिया कि वो कुछ बचा के सेविंग कर पाती, अपनी आने वाले भविष्य में अपना खर्च कर पाती, तो ये तो उनके लिए कुछ किया नहीं गया बुढ़ापे के लिए। उनके आने वाले समय में वो क्या करेंगी, ना उनको पेंशन का लाभ, ऐसी कोई स्कीम नहीं है कि वो आगे अपना जीवन यापन क्या करें, कहाँ से करेंगी, खर्च वगैरह उनका वाहन कहाँ से होगा। तो ये समस्या है। इस वजह से लोग, बहनों का कहना है, संगठन आवाज़ लगा रहा है कि ज़बरदस्ती जो है रिटायर किया जा रहा है लोगों को, बहनों को हमारी बासठ वर्ष की जो हो चुकी हैं, लेकिन रिटायर आज नहीं तो वो कल हो जाएंगे। जो कि देखिए मैं कभी गलत तरीके से सोचता ना, हमारी पॉजिटिव सोच होती है। दरअसल बासठ वर्ष की जो बहनें हैं वो काम भी नहीं कर पा रही होंगी, तमाम दिक्कतें आ रही होंगी, लेकिन सरकार प्रशासन को किस बारे में सोचना चाहिए कि उनके भलाई के लिए, उनकी अच्छाई के लिए, उनके लिए पेंशन वगैरह का लाभ दे, जो आने वाले समय में वो बैठ करके अपना जीवन यापन कर सकें। वो हमारी मांग है, वो बहुत जायज़ मांग है। और रिटायर तो उनको होना ही पड़ेगा, आज नहीं तो कल, क्योंकि उम्र बढ़ती है तो रिटायर होना पड़ेगा, ये बात अलग की है। लेकिन यहाँ पे सरकार ने गलत क्या किया कि इन बहनों के लिए अभी तक ना कभी मानदेय बढ़ाया, इनको जरा सा मानदेय चार हज़ार पर इनको रखा गया, जो कि गलत था। तो आइए आपको दिखाते हैं, हमारी जो बहन है माया सिंह जी, उन्होंने आवाज़ लगाई है मुख्यमंत्री जी से और इन चीज़ को लेकर के। दरअसल भर्ती आने वाली है, आप लोगों को मैंने बताया था, तो उसी के बारे में ये आप लोगों के लिए खबर थी। और उससे भी बड़ी खबर जो मैं आपको बता दूं, माया दीदी ने ये मैसेज डाला था आज, मैंने उनसे पूछा है क्या ऐसा लेटर जारी हो गया, अगर आया होगा लेटर कुछ तो आप लोगों के समक्ष रखा जाएगा। ये विधायक जी से जब मिली थे, हमारे मुख्यमंत्री जी से मिले थे हमारे विधायक जी वगैरह सभी लोग माया सिंह जी के कहने पर, और इनका कहना है कि हम मन से धन्यवाद करते हैं माननीय सांसद जी का, माननीय विधायक और चायल और मंझनपुर और सिराथू जनपद कौशाम्बी का, जिनके प्रयास से माननीय मुख्यमंत्री जी ने दो हज़ार सत्रह के रुके हुए मानदेय को देने का लेटर जारी कर दिया है। ऐसा बताया जा रहा है कि दो हज़ार सत्रह का जो मानदेय था उसको देने के लिए उन्होंने लेटर जारी किया है। दरअसल लेटर हमारे पास नहीं है, जो सच्चाई है मैं वहीं तक आपको बता रहा हूँ, सीमित है। तो लेटर मैंने बहन से मांगा है, अगर लेटर वहाँ जारी हुआ होगा और बहन अगर हम तक दे पाएंगी तो बहुत अच्छा होगा, ताकि बहनों को बताया जा सके और एक सच्चाई उनके सामने रखी जा सके। तो महिला आंगनबाड़ी जिंदाबाद, महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ जिंदाबाद। तो गिरीश कुमार पांडे जी के संगठन से है माया सिंह बहन, तो उन्होंने ये प्रयास उनका था और वहाँ के विधायक जी का, तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर दो हज़ार सत्रह का मानदेय आ जाता है तो हमारी बहनें यहाँ पे आस लगाए बैठी हैं, उनका भी भला हो जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं अपनी ये बड़ी खबर जो कि हमारे महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ की तरफ से है। ये लेटर वो बहुत खास है आप लोगों के लिए।
यहाँ पे आपको बताना चाह रहा हूँ मैं, ग्यारह तारीख को ये भेजा गया है और इसमें लिखा है कि आंगनबाड़ी, जो प्रदेश की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिकाओं को जबरन रिटायर किए जाने के संबंध में ये विषय है आपका, यहाँ पे आप देख सकते हैं बखूबी। यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो भी आपको बताते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी, आपको अवगत कराना है कि बाल विकास पुष्टाहार में चुनाव के समय 2012 के शासनादेश के हवाले से आंगनबाड़ी जो महिला हैं वो कार्यकर्ताओं को जबरन रिटायर करके असंतोष जो है पैदा किया जा रहा है। इस संबंध में सपा सरकार ने गैर कानूनी तो तरीके से शासनादेश किया था, उस शासनादेश को माननीय हाईकोर्ट ने हरी झंडी जो है भी दी, नहीं दी थी और उस पर जो आपका कंटेम्प्ट भी जो है चल रहा है। और आपको बता दूं, और अभी जो याचिका है वो हाई कोर्ट में भी लंबित है। तो भारतीय जो भारत सरकार ने अपने जो एफिडेविट वगैरह था उसमें कहा है कि चयन समिति ब्लॉक जो स्तरीय होनी चाहिए और इससे शासनादेश चुनाव आचार संहिता में लाकर रिटायर करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका बुरा परिणाम जन जन सामान्य के बीच में पड़ रहा है और प्रदेश के लाखों आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और सहायिकाओं को रोष जो व्याप्त है। और अतः आपसे निवेदन है कि सरकार को बदनाम करने और आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को जबरन रिटायर कराने के प्रकरण में सीतापुर के डीपीओ सहित बाल विकास के निदेशक और प्रमुख सचिव के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा आने वाले अंतिम फैसले का इंतजार करने का आदेश पारित करने की कृपा करें। ऐसा माया सिंह बहन का ये मुख्यमंत्री जी को लेटर दिया गया है जिसमें ये ये मांगे रखी गई हैं। यहाँ पे उन, उनका साफ साफ कहना है गैर कानून कानूनी तरीके से जो है रिटायर किया जा रहा है बहनों को और इसके लिए याचिका भी जो है दी गई थी, लेकिन वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं था, सरकार ने इसको हरी झंडी भी नहीं दी थी और लागू यानी कि किया ही नहीं था। फिर भी ये जो है और जो चयन वगैरह की प्रक्रिया है वो ब्लॉक स्तरीय होनी चाहिए और ये भी वहाँ पे उन्होंने कहा है। आगे क्या होता है भर्तियों को लेकर के दरअसल बता दूँ और आप लोगों को बता दूं, ये टाइम ऐसा चल रहा है कि आचार संहिता लगी हुई है और इस टाइम पे शासनादेश आया है और रिटायर करने का बहनों को, तो ये बहनों का कहना है कि ये सही नहीं है, जो कि हाँ एक बार में ये देखा जा सकता है, क्योंकि आचार संहिता के समय में बहनें अपनी आवाज़ भी नहीं उठा सकती हैं। तो ऐसे में एक फ़ायदा उठा रही है सरकार, या सरकार नहीं कहना चाहूँगा, जो कर्मचारी हों या विभाग के हों या सरकार करवा रही हो, कुछ भी हो, यहाँ पे साफ साफ बोला जाता है, लेकिन ये गलत है। और गलत इस मायने में है कि उनके लिए पहले सरकार को कुछ व्यवस्था करनी चाहिए थी। जो बहनें बासठ वर्ष की हो गई, जिनको रिटायर किया जा रहा है, उनके लिए सरकार ने ठोस कदम क्या उठाए। इतने सालों से वो बहनें बराबर विभाग में पल्स पोलियो जैसे अभियान हो, चाहे कितने बड़े बड़े काम किए हैं बहनों ने, और आज भी वो बीएलओ जैसे काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी सरकार ने उनके लिए मात्र चार हज़ार में अगर वो ज़िंदगी भर अपनी गुजार दी उन्होंने, अभी तक तो कभी पंद्रह सौ कभी तीन हज़ार तक ही हुई है, अब जाके इतना मिला था। तो ये चीज़ें समझनी होंगी, मैसेज ज़्यादा आ रहे हैं तो दिक्कतें हो रही हैं। तो मैं आपको कहना चाहूँगा, तो इन चीज़ों को समझिए आप लोग। तो मैं यही कहना चाहूँगा यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कि इनके लिए पेंशन की सुविधा सरकार दे, तब तो रिटायर करना बहनों को ठीक है, अन्यथा जो बहनें कार्य कर सकती हैं और कार्य करने में सक्षम है तो उनको कार्य किया जो है करने दिया जाए। दस लगभग दस साल से वैकेंसी ही नहीं आए हैं और यही तमाम समस्याएं लोगों को सामने उनके आ रही हैं, लेकिन ये वैकेंसी भर्तियां कब आएंगी, हमेशा लेट लपेट होता चला जा रहा है। दरअसल ये एक लेटर आपको मैं दिखा दूँ जिसमें आया था फीडिंग वगैरह को लेकर के लोग परेशान हैं, किस पर फीडिंग की जाए। और फीडिंग के लिए मैंने बताया था भारत सरकार की जो वेबसाइट है इन दोनों पर फीडिंग करनी है। ये दो साइटें हैं, इनको आप यहाँ पे वीडियो अब हमारा रोक करके यहाँ पे देख सकते हैं। ये दो साइट दी हुई हैं, इन्हीं से फीडिंग होगी। पुरानी जो साइट थी उस पर काम चल रहा है या कुछ भी है उसमें, इसमें साफ साफ लिखा है उस पर फीडिंग नहीं हो पाएगी। ये देखिए लाभार्थी की फीडिंग हेतु पोर्टल जो पहले वाला था वो अभी बंद है, ऐसा लिखा हुआ है। ये लेटर निर्गत किया गया था जो आप लोगों के सामने हमने रखा। लेकिन भर्तियों को लेकर के मैं यही कहना चाहूँगा कि भर्तियाँ आने वाले समय में कब तक आएंगी कोई नहीं जान सकता, क्योंकि हर बार एक नया जो खेल है वो सामने देखने को मिल रहा है। और ये मैं इस बात को लेकर के कह रहा हूँ ताकि आपको बताना चाहता था, अभी कुछ समय पहले बताया जा रहा था कि जो जिलों को, सभी जिलाधिकारियों को नोटिस दिए गए थे कि आने वाले समय में यह सुनिश्चित करें जिलाधिकारी सभी लोग कि कितने कितने पद खाली हैं, वहाँ तक तो ठीक था। अब जो है बासठ वर्ष रिटायर करने के लिए अब नई एक बात कही गई वहाँ पे कि जो लोग रिटायर हैं उनको रिटायर करके शासनादेश जारी किया जाए, फिर बताया जाए। ऐसी तमाम चीज़ें दिक्कतें आ रही हैं। अब इसमें बहनें परेशान हो रही हैं जिनकी एज बासठ वर्ष हो गई है, अभी तक उन्होंने इतना सब काम किया योजना में, लेकिन उनके लिए अब कुछ सरकार नहीं कर पा रही है, तो उनको बहुत दिक्कतें आ रही हैं। और रही बात मानदेय की को लेकर के, तो मानदेय के लिए मैंने बताया सैंतीस हज़ार बहनें जिनका मानदेय नहीं आया है, और उसके लिए आपसे हम यही बार बार कहें कि सी डी पी ओ वगैरह को जो काम दिए गए थे बहनों को, तो उन्होंने अपने काम में किस तरह से काम किए, क्या लापरवाही बरती गई है कि बहनों के जो खाते थे वो अपडेट नहीं हुए। अपडेट आप लोग समझ नहीं रहे, मैं कई बार कह चुका हूँ, बैंक में अपडेट करने की बात नहीं कर रहा हूँ, निदेशालय में अपडेट करवाने थे, वहाँ पे जो है मांगे गए थे, तो वहाँ पे अपडेट नहीं हुए थे। दरअसल वहाँ पे आपके अपडेट होने थे, यही कमियाँ रह गई सी डी पी ओ वगैरह को लेकर के, जो आगे समय में नहीं होनी चाहिए और इस पर काम चल रहा है। और आने वाले समय में आपके जैसे ही खाते अपडेट हो जाएंगे, बैंक अपना लेन देन शुरू कर देंगे और आपके अकाउंट में पैसे भी आ जाएंगे। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, पैसा किसी का नहीं जाएगा। दो हज़ार सत्रह का जो बताया जा रहा है वो भी कटा हुआ, उसमें भी माया सिंह जी बहन का आज मैसेज लगा था। दरअसल इसमें क्या सच्चाई है और ये बहन बताएंगे हमें, और मैसेज वगैरह मैंने इनको कर दिया था बहन को, जो भी होगा दीदी बताएंगे पूरा आप लोगों के सामने। अगर लेटर जारी किया गया होगा, यहाँ पे लिखा है कि मानदेय को लेकर के मुख्यमंत्री जी ने लेटर भी जारी कर दिया है, तो लेटर अगर हमारे पास शाम तक आ जाएगा तो आप लोगों के लिए मैं कल लेटर ला करके दूंगा, और ताकि आप सच्चाई देख पाएँ। तो हमेशा सच्ची खबरें आप लोगों को इसी चैनल के माध्यम से दोस्तों दी जाती हैं। अन्य कोई चैनल आप देखते हैं आपको पता होगा झूठी खबरें आती हैं, कहीं भर्ती कहीं कुछ। हम हमेशा कहते रहे अभी भर्ती नहीं है, अभी भर्ती नहीं है। जब भर्ती नहीं आई है तो हम नहीं ही कहेंगे, जब भर्तियां आएंगी तब आपको बताया जाएगा। लेकिन भर्तियों को लेकर के प्रक्रियाएं चल रही हैं, वहां तक हम आपको डेली अपडेट देते हैं। यहाँ आंगनबाड़ी भर्ती के लिए ही ये आप लोगों को था जबरन जो रिटायर किया जा रहा है बासठ वर्ष की एज को बता करके, और भर्तियाँ भी लेट हो रही हैं। काफ़ी लोग पूछ रहे हैं बार बार कि भर्तियाँ कब होंगी। जब भर्तियाँ आएंगी नोटिफिकेशन आएगा, आपको बता दिया जाएगा। और भर्तियों को लेकर के क्या क्या सरकारें कदम उठा रही हैं वो सभी की सारी जानकारी आपको इसी चैनल पर मिलेगी। और आप लोगों से एक विनती है कि अपने चैनल को लोगों से जोड़ें, अपनी बहनें जो हैं ब्लॉक की उनको बताएं और जोड़ें चैनल से, क्योंकि सच्चाई और उनकी आवाज़ हम तक पहुंचे, उनके साथ जो शोषण हो रहे हो उनको हम रखें और अपनी बहनों के सामने, संगठनों के सामने, ताकि वो इसके लिए हमारे मुख्यमंत्री जी से अपनी आवाज़ लगा सकें और अपने ये जो सिस्टम पूरा है इसमें, ताकि हमारी बहनें मुख्यमंत्री जी को ना कोसें और सरकारों पर दोष ना मढ़ें। इससे अच्छा है, क्योंकि सरकार मान लीजिए कुछ दे रही है हम लोगों को तो कितना दे रही है, मान लीजिए जो भी दे रही है अगर वो समय पर ही मिल जाए तब भी हम लोगों का खर्च कम से कम चले। अभी तक हम लोगों को चार हज़ार मिल रहे थे, अब पंद्रह सौ और बढ़े, पचपन सौ हुए, धीरे धीरे पंद्रह सौ और बढ़े। अब फीडिंग वगैरह को लेकर खैर यहाँ पे एक बात कहना चाहूँगा, जो प्रोत्साहन को लेकर के सेवा शर्तें हैं ये तो मान लीजिए बढ़ती जा रही हैं। जैसा ज़माना बदल रहा है वैसे स्मार्टफोन दिए गए, काम का बोझ बढ़ रहा है और स्मार्टफोन में एक कमियाँ ये रह गई, उनमें सुविधाएं खत्म हैं, रिचार्ज तक नहीं सरकार करवा रही है। तो ये सब चीज़ें जो दिक्कतें हो रही हैं, मेरे ख्याल से मुख्यमंत्री जी इस पर विचार करें और पार्टियों की जो बदनामी हो रही है इधर से उधर वो ना हो और हमारी बहनों की जो हालत है वो भी सुदृढ़ हो जाए। तो एक फटकार निदेशालय को जरूर लगाई जाए जो वहाँ पे अनियमितताएं बरती जा रही हैं, दरअसल उन पर भी कुछ ना कुछ शिकंजे कसे जाएं। सुपरवाइजर आज के टाइम में भी धड़ल्ले से जो है घूस ले रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। रही बात सबूतों की, तो सबूत जब भी कोई मांगेगा उठा के सबूत दे दिए जाएंगे, तो सबूतों की यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे काम बहुत हो रहे हैं, डराया भी जाता है आंगनबाड़ी बहनों को, हर एक की हमारे पास बातें आती हैं, लोग कहते हैं वो बेचारे डर के मारे कहना तो नहीं चाहते, लेकिन आज वो डर रहे हैं, कल डरे, किसी दिन वो डरने वाले नहीं हैं, क्योंकि जागरूकता बढ़ती जाएगी और लोग शिक्षित हो रहे हैं, सरकारें उनका भी यही मकसद होता है। देखिए शोषण ना हो तो ज़्यादा अच्छा है, सुपरवाइजर हो या सी डी पी हो, अगर ये मिल बांट के खा रही हैं, इनको भी सरकार पैसा दे रही है, ये नहीं चाहते मुख्यमंत्री जी कि ये लोग मिल करके खाएँ, तो यही आवाज़ सीधा मुख्यमंत्री जी से लगाई जाएगी और जहां भी शोषण होगा और उसके खिलाफ, अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाई जाएगी। कोई भी पार्टी की बदनामी यहाँ पे नहीं होनी है। तो आप लोग समझ रहे हैं वीडियो को और अच्छे से वीडियो देखिए, सच्ची खबरें आप लोगों के सामने मैं हमेशा लेकर के आऊँगा। और ये रिटायर वगैरह को लेकर के माया बहन ने लेटर दिया था, उसके बारे में आप लोगों को जानकारी। दरअसल टाइम नहीं मिल पाता है, आप लोगों की कमेंट मैं नहीं इतनी ज़्यादा पढ़ पाता हूँ, कभी-कभी पढ़ लेता हूँ जब भी समय मिलता है। दरअसल अभी कुछ समय नहीं था, इस वजह से नहीं पढ़ पाए। आने वाले समय में जैसे समय मिलेगा आप लोगों को मैं अपना बेहतर समय दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।